Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज हम where the mind is without fear poem करेंगे। Where the mind is without fear poem Rabindranath Tagore ji की लिखी हुई पोइम है। ये पोइम हमें गीतांजलि में से मिलती है। रविंद्रनाथ टैगोर जी ने अपनी सारी पोइम्स के कलेक्शन को एक बुक में लिख दिया था, जिसका नाम था गीतांजलि। अब गीतांजलि में जो थर्टी फिफ्थ नंबर पर जो पोइम थी, वो थी where the mind is without fear. अब इसमें रविंद्रनाथ टैगोर जी ने आज़ाद भारत में कैसी स्थिति होनी चाहिए, कैसा वातावरण होना चाहिए, उस समय एटमॉस्फेयर कैसा होना चाहिए, अब जब भारत आज़ाद होगा तो वहाँ के लोग कैसे होने चाहिए, इस बारे में बताया है। असल में जब ये पोइम पब्लिश हुई थी, जब ये पोइम लिखी गई थी, तब भारत आज़ाद नहीं था, वो ब्रिटिश रूल के नीचे था। अब जो ब्रिटिश रूल में जो लोगों का बुरा हाल था, उस वो अपनी आज़ादी के बारे में सोच रहे थे। अब जब वो आज़ादी के बारे में सोच रहे थे तो रविंद्रनाथ टैगोर जी ने जब ये पोइम लिखी तो उन्होंने कहा कि जब हमारी इंडिया को आज़ादी मिलेगी तब कैसा माहौल होगा, ऐसा माहौल होना चाहिए, ऐसा एटमॉस्फेयर होना चाहिए कि सब लोग इंडिया की वाह वाह करें, वहाँ के लोग जो हैं काफ़ी अच्छे होने चाहिए, फियरलेस होने चाहिए, उनमें रिस्पेक्ट होनी चाहिए, उन्हें नॉलेज होनी चाहिए हर हर एक बात की, और वो हार्ड वर्किंग होने चाहिए। अब ये poem where the mind is without fear is a beautiful poem written by Rabindranath Tagore. It is a simple prayer for India. अब हम इसे एक पोइम भी कह सकते हैं, एक प्रेयर भी कह सकते हैं, क्योंकि एक प्रेयर की तरह रविंद्रनाथ टैगोर जी ने गॉड को एक प्रेयर की तरह ये पोइम लिखी थी। अब वो क्या चाहते थे कि the the poem was written during the time when India was under British rule. अब ये तब लिखी गई थी जब इंडिया ब्रिटिश रूल के अंडर था। So the poet want his country to be free in an ideal atmosphere. अब पोइट कहते थे कि उनका मन था कि देश जल्दी से आज़ाद हो जाए, हमारी कंट्री फ्री हो जाए, लेकिन जब वो फ्री हो उसके बाद जो एटमॉस्फेयर हो वो एक आइडियल एटमॉस्फेयर हो, हर एक तरह से एक आइडियल एटमॉस्फेयर हो, वहाँ के लोग काफ़ी हार्डवर्किंग हो और वहाँ की जो कम्युनिटी है, जो रिलीजन, कास्ट वगैरह बिल, बिल्कुल ख़त्म हो जाए, कास्ट का कोई भी नाम ना रहे, सब में आपस में प्यार होना चाहिए। People should be fearless and full of respect. Knowledge should be free and available to all. Poet कहते हैं कि लोग फियरलेस होने चाहिए, उन्हें किसी तरह का कोई डर नहीं होना चाहिए। इसलिए इस पोइम का नाम है where the mind is without fear, कि किसी के मन में किसी तरह का कोई डर ना हो, वो full of full of respect होने चाहिए। Knowledge should be free and available to all. अब जो ज्ञान है, जो नॉलेज है, वो सबको मिलनी चाहिए, सबके लिए फ्री होनी चाहिए और अवेलेबल होनी चाहिए सबके लिए।
The country should be united. There should be no issue of caste, religion and community which are barrier in unity. अब पोइट कह रहे हैं कि यहाँ पर जो देश में एकता होनी चाहिए, the country should be united होनी चाहिए और there should be no issue of caste, religion and community. अब देश में किसी भी तरह का, कंट्री में किसी भी तरह का कास्ट को लेकर, धर्म को लेकर, किसी समुदाय को लेकर किसी भी तरह का कोई भी इशू नहीं होना चाहिए, क्योंकि ऐसे इशू देश की यूनिटी के लिए बैरियर का काम करते हैं, यानी रोक का काम करते हैं। इसीलिए ऐसा कोई कास्ट, रिलीजन, कम्युनिटी पर किसी भी तरह का कोई इशू नहीं होना चाहिए। People should be free from all narrow domestic wall. अब यहाँ पे नैरो डोमेस्टिक वॉल वो होती है जब देश में, जब हमारी कंट्री में बिना किसी बात पे छोटी छोटी बातों से जो पुराने ज़माने के जो कस्टम वगैरह होते हैं उसको फॉलो किया जाता है। नैरो डोमेस्टिक वॉल, छोटी छोटी बातों की ओर ध्यान दिया जाता है, वो ख़त्म होनी चाहिए, नहीं होना चाहिए। We should give up old and bad custom. हमें पुराने जो बैड कस्टम है उन्हें छोड़ देना चाहिए, नैरो डोमेस्टिक वॉल से हमें ऊंचा उठना चाहिए। People should be hard working होने चाहिए so that they may achieve perfection in their work. अब जब हार्ड वर्किंग लोग होंगे तो वो अपने काम में परफेक्शन लेंगे, जो भी काम करें करेंगे उसमें परफेक्ट होंगे, इसलिए लोगों को हार्ड वर्क हार्ड वर्किंग होना चाहिए। They should be truthful in action and thought. अब उन्हें अपनी सोच से और अपने काम से सच्चाई वाले बन होना चाहिए, किसी भी तरह का झूठ नहीं होना चाहिए उनके कामों में, उनके जो एक्शन हो, जो थॉट हो, उनमें ट्रूथफुल होना चाहिए उन्हें। The poet pray for mental freedom also. अब यहाँ पे पोइट हैं जो, वो मेंटल फ्रीडम की भी बात करते हैं, जो दिमागी संतुलन है, दिमागी जो स्वतंत्रता है वो भी होनी चाहिए। हमें छोटी छोटी बातों में नहीं फंसना चाहिए, हमें ओल्ड और बैड कस्टम में नहीं फंसना चाहिए, नैरो डोमेस्टिक वॉल में बिलीव नहीं करना चाहिए, हमें छोटी छोटी बातों में नहीं फंसना चाहिए, मेंटल फ्रीडम होनी चाहिए। Their thinking should be based on reason. अब लोगों का दिमाग में भी थिंकिंग जो है, जो उनकी थिंकिंग है वो भी एक अच्छी होनी चाहिए, ट्रुथफुल होनी चाहिए, और उन्हें बिना किसी रीज़न से किसी भी तरह का कोई उनमें छोटी छोटी भावनाएं नहीं होनी चाहिए। Their thinking should be based on reason पर उनकी थिंकिंग होनी चाहिए। In every field they should be guided by God. वो इंसान जो भी काम करे हमारी कंट्री का, वो जो भी अच्छा काम करे वो गॉड के गाइडेंस में करे, और क्योंकि गॉड अगर कुछ गाइड करेंगे तो अच्छा ही करेंगे, इसलिए जो जो गॉड हमें कहते हैं हमें वैसा ही करना चाहिए, कुछ भी गलत नहीं करना चाहिए।
So in such an ideal atmosphere the poet want his country should get freedom. अब पोइट कहते हैं कि हमें आज़ादी चाहिए, हमें आज़ादी तो बिल्कुल चाहिए, लेकिन आज़ादी हमें कैसे एटमॉस्फेयर में चाहिए, जहाँ पर, जहाँ का एटमॉस्फेयर इतना फ्री हो कि वहाँ के लोग हार्ड वर्किंग हो, नैरो डोमेस्टिक वॉल में बिलीव ना करते हो, किसी कास्ट रिलीजन में बिलीव ना करते हो, वो अपने और, और बैड कस्टम को, अ, गिव अप कर दें, और नॉलेज वहाँ पर फ्री होनी चाहिए, सबको मिलनी चाहिए, और जो वहाँ के पीप-, पीपल्स हैं should be fearless होने चाहिए, फुल ऑफ रिस्पेक्ट वाले होने चाहिए, उनमें किसी प्रकार की कुछ भी गलती ना हो। हमारे जो आज़ाद जो भारत हो, जो आज़ाद हमारी कंट्री हो, वो एक आइडियल कंट्री होनी चाहिए, वहाँ का एटमॉस्फेयर आइडियल होना चाहिए। Thank you.